Hello friends, welcome to my channel. आज हम पालक के पकोड़े बनाएंगे। पालक के पकोड़े खाने में बहुत टेस्ट लगता है। आप तो सभी पकोड़े खाते हैं, मगर एक बार इसको ट्राई कीजिए, ये सबको पसंद आएगा और बच्चे लोग को भी ये खाने में पसंद आएगा। बच्चे लोग ऐसे भी ग्रीन सब्जी नहीं खाते हैं, अगर आप इसको ऐसे पका के देंगे उनको उनको ये खाने में बहुत पसंद आएगा। चलिए अभी हम बनाना स्टार्ट करेंगे पालक के पकोड़े। अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे, मेरे वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूले। चलिए अभी हम बनाना स्टार्ट करेंगे। पालक के पकोड़े बनाने के लिए हम पालक को अच्छे से धो के ऐसे छोटा-छोटा करके काट दिए हैं। अच्छे से इसको धो के ऐसे काट लेंगे। अभी हम इसमें सारे चीज़ डालेंगे। अभी हम इसमें डालेंगे एक कप बेसन। बेसन अभी हम थोड़ा डालेंगे और थोड़ा सा रखेंगे, बाद में डालेंगे। टू टीस्पून चावल का आटा। ये मार्केट में आपको इजीली मिल जाएगा, नहीं तो आप घर में भी बना सकते हैं। इसको डालने से ये थोड़ा सा क्रिस्पी रहे। इसमें डाल देंगे वन टीस्पून साबुत जीरा, वन टीस्पून हल्दी पाउडर, दो तीन मिर्ची को ऐसे छोटा-छोटा काट दिए हैं, इसको भी डाल देंगे। नमक स्वाद के हिसाब से। अभी हम एक आलू लिए हैं, आलू को ऐसे छोटा-छोटा करके काट दिए हैं और इसको अच्छे से धो लिए हैं। ऐसे ही छोटा-छोटा करके लंबाई में आपको काटना होगा। आलू डालने से इसका टेस्ट और अच्छा लगेगा। अभी हम इसको अच्छे से धो दिए थे दो तीन बार। धोने के बाद अभी हम इसको इसमें डाल देंगे। अभी हम इसमें डाल देंगे वन पिंच बेकिंग सोडा। देखिए हम वन पिंच बेकिंग सोडा डाले हैं। बेकिंग सोडा का अमाउंट अगर ज़्यादा हो जाएगा पकोड़े खाने में टेस्ट नहीं लगेगा, इसलिए अभी हम वन पिंच डाले हैं। वन पिंच डालने के बाद अभी हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। एक साथ नहीं डालेंगे, थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे। अभी हम थोड़ा और बेसन इसमें डाल देंगे। थोड़ा सा पानी लग रहा था इसलिए और डाल देंगे थोड़ा सा, जो रखे थे एक कप में। अभी हम इसमें और सा, सारे जो बेसन था इसमें डाल दिए हैं। अभी थोड़ा सा पानी डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। नमक आपको देख के डालना होगा, क्योंकि तो इसमें थोड़ा सा नमक है तो इसलिए थोड़ा सा देख के आपको नमक डालना पड़ेगा जब आप नमक डालेंगे। देखिए अभी हम इसको अच्छे से मिक्स कर लिए हैं।
अभी हम इसको फ्राई करेंगे। फ्राई करने के लिए ऑयल को गरम करेंगे। ऑयल अच्छे से गर्म होने के बाद हम पकोड़े फ्राई करेंगे। अभी ऑयल अच्छे से गर्म हो गया है। अभी छोटा छोटा करके ऐसे डाल देंगे। छोटा छोटा करके डालने से खाने में बहुत टेस्ट लगेगा। एक तरफ से थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन होने के बाद हम दूसरे तरफ पलटाएंगे। ऐसे करके चारों तरफ से अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने के बाद हम इसको निकाल देंगे। अभी हम इसको प्लेट में निकाल देंगे। अभी ऐसे करके सारे जो पकौड़े हैं इसको ऐसे फ्राई कर लेंगे। ये अच्छे से हो गया है, इसको भी निकाल देंगे। देखिए पालक के पकोड़े, अभी सारे पकोड़े को हम फ्राई कर लिए हैं। देखिए पालक के पकोड़े रेडी हो गया। आप एक बार इसको घर में बनाइए। अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे, मेरे वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। Thank you for watching.